आज मद्यरात्री यानी 8 नवंबर 2016 की रात्री को 12 बजे से वर्तमान में जारी 500 रुपए और 1000 रुपए के करंसी नौट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे यानी ये मुद्राएं कानूनन अमान्य होगी 500 और 1000 रुपए के पुरानी नौटों के जरिये लेन देन की व्यवस्ता आज मुद्यरात्री से उपलब्दन नहीं होगी ब्रश्टाचा काले धन और जाली नौट के कारोबार में लिप्त देश विरोधी और समाज विरोधी तत्मों के पास मुझूद 500 रुपए 1000 रुपए के पुराने नौट अब केवल कागज के एक टुकडे के समान रह जाएंगे ऐसे नागरीक जो संपती महनत और इमानदरी से कमा रहे हैं उनके हितों की और उनके हक की पूरी रक्षा की जाएगी ध्यान रहे कि एक सो रुपए, पचास रुपए, बीस रुपए, दस रुपए, पांच रुपए, दो रुपए और एक रुपए का नोट और सभी सिक्के नियमित हैं और लेन देन के लिए उप्योग हो सकते हैं उस पर कोई रोक नहीं है हमारे या कदम देश में ब्रस्टाचार, काला धंगलिवं, जाली नोट के खिलाब हम जो लड़ाई लट रहे हैं सामाने नागरिक जो लड़ाई लड़ रहा है, उसको इससे ताकत मिलने वानी है देश वाजियों को कम से कम तकलिप का सामना करना पड़े इसके लिए हमने कुछ व्यवस्था की है पांसो और एक हजार रुपए के पुराने नोट 10 नमबर से लेकर 30 दिसंबर 2016 तक आप अपने बैंक या डागगर पोस्ट आफिस के खाते में बीना किसी दिसंबर के जमा करवा सकते हैं आपके पांस लगभग 50 दिनों का समय है अतह नोट जमा करने के लिए आपको अफरा तफरी करने की कोई आवशक्तान नहीं है आपकी धनरासी आते हैं आपकी आते हैं